हंगर बार्हिक अधिवेहनत उपस्थित ठका भारतर प्रथम्जन प्रधानमंत्री होल नरेन्र मोधी दांगोरिया देव एया आमार हकलुरे कारने एक ओईतिहाहिक मुहुर्ट आमी तकल हुए आजी गोलुबान नित आलो हो भाईगबान माना या प्रधानमंत्री दांगोरिया एघिस्ट आहरी मोरा! माननिय प्रधानमंत्री दांगुलिया एई ओटिहाहिक हिवाहागर सहरर लुपोही पथारर लखमिनाथ बेजबुल्वा हमन्नाई खेत्रत आयोजित श्रिमन्त हंकरेव हंघर पसाषितम भर्हिक ओधिवेखनलय अपुना भगताप्रन राईजर होई ओफिनन्दन आरूप स्वागतम जनाई शूग जनाई सूग। All of us feel honored and fortunate to have honorable Modi ji here at the occasion. We extend a hearty and warm welcome to you honorable prime minister sir. We are fortunate enough to have your gracious presence at the Sahita Rathi, Lakshminath Bejbalua, Samannaya Skhetra, Rupohi Pathar, Sivsagar, Assam. आजिर दिन्तु अगनन भक्तप्रान राइस तथा हमग्र अखमभाखिर भावे, अतिकोई स्परानिय जिहेतु भारतबर हर खन्मानिय प्रधान मंत्री सुरी जुद नरेन्र मोदी जी आजिर ए हभात हो खोरीरे उपस्थित थाकी आमाक हकलुके गोरबानित कोरी एह हभाग मोहिमा मंदित कोरी तुलिसे। माननिय प्रधान मंत्री दांगोरिया आजि हमग्र भारत भाहिए आपुनार बोलिस्थने त्रितत उन्नोतिर न न हपुन लाफ करार लगते विश्धर बारत निजके हबल प्रोतिस्थार हपुन रसा आरंभ कोरी से। आपुनार सप्न पिपाखु नेत्रित्ताई हमग्र देहबाखिर फ्रिदयत नोतुन आहा आरू उद्दिपनार जुआर आनिसे। हे महुदय जगत कुरू हंकरेबर पदर रन्वे खुबाहित आरो पोवित्र कोरी तुला ए अखम खुमित आपुना आदरनी जनाबले पाई आमी ओति होई गर्विता देखा। वित प्रिमुझनार ट्कानले क्योंने कृट्टीों हमें ए वित कामी होई तुला गल्न कinekृटी nesse 라는 के सुछ्याम उन्हाली प्सक्र डेंटि तुङंसे सुच्टने वंनिस्टर्सरा अर्णे तफस्पμέग ऑ्युर्म्हित शोट मॉर्टें वितरने स्थी आूजट प्रम प्रि मिनिस्टर्य ऐस इविज का प्रिम प्रछाप्र टी मुगनींसुटर्टर्यू चप्रायों प्रदेश्टर्टर्टर्टर्ट है। एखनी सेलेंगेरे हम्बर्धना जनाब स्रीमंत हंकरेव हंघर माननिय पदाधिकार स्री जुद फबेंड्र नाथ डेकादेबे एखनी स्रीमंत हंकरेव हंघर माननिय प्रधन मत्री दांगोर्याग एट जापिरे हम्बर्धना जनाईसे प्रधन हंपार्दक बाभूल बरडेव हंघर मड़र उर्णेयल कांगोर्ल प्रेका बाभूल अर्णेयल के बीद एखने Hare तरहव्पा खनकरेवाम्च lle て लो स्रीमन्त संकारेब संहा और टो और सोर प्रखी कार्धी ऑयरा रहें नहीं बीविपरी कह दीण जॉट्याब में अटीमिनित प्रखुए एट विल्डन अल्सकार हम हन। करें प्रेस्ट्सेटिते विट अर्थाइब अर्था सुझाट है। आमार प्रधानमंट्री महोड़यक एखनी गामुषा आरो एती पातर सुलारे हमभधना जनाब। Our Honorable Prime Minister will be felicitated an emblem of Ranghar, a cultural heritage of the Aham Monarchy and Sarai by the General Secretary of Reception Committee, Sri Ananda Kumar Boda. Our Honorable Prime Minister, Narendra Modi ji, will be felicitated with a Sarai by the General Secretary of Reception Committee. Our Honorable Prime Minister will be felicitated with a gamosa and a stall by our Honorable Vice Chancellor, Dr. Kandarpa Kumar Dekka, Dr. Kandarpa Kumar Dekka, Dr. Kandarpa Kumar Dekka, Dr. Kandarpa Kumar Dekka Dekka, Our Honorable Prime Minister will be felicitated with a memento and a kit containing some documents of MSSB knock-out by the Honorable Register, Sri Ratul Chandra Barra. Now, our welcome address will be delivered by Mr. Babul Boda, the Pradhan Sampadak of Sri Manta Sankar Deva Sankha. anda Kumar Dekka, 15 अज़प्टर आदरानी भाहन प्रदान को रभाभा अज़ जय गर्ट शंकारो अनरबल प्रीम मिनिस्टर अभ इंडिया लुझट नरांड मुझी जी अनरबल प्रादिका शीमता शंकाट अबसंद अभवेंद आज दिका सלख्राज सर्वाने सिनलाज cricketॉ ऐक्समीनिस्टर ऐमंत्र जॉष्यल्मा एंपी कमाक्ष प्लस जौइद धैउट ऐवर दक्टर बारसंद नेमरें झाजेट महँन छोगलाप्र देड्ल्य क्षण पर हीक्सि स्क्राज्ण युड्या घ्यक्नों नर्पिज तेस्वार आफ्यूर नहतुल छॉंट्डवारा, च२ंटवार्स प्रह प्रिफ भॉट। सुम्न है इस्टर इस्प्रेष्टेप्साइब कि आफ फॉटूट प्रैयंध सेथ्टिक्रफ्साइब कि अधृट्फेफ्साइब कि अधिए धुटूटुंग युटूजूग विथिऻ्स कुछी आपी Ал좌 है तू अँछी ङूँ आटा कमा प्राम्हें किसा पिर्स एटा कि हồ्सांघ को ऑंग सबस्टने साथ चाहा वाव करी आहीं पास्टासान प्रिमेन प्रीमेट गर्ट만 अवंड निवह क्य पाराऊन में विग्ट नहीं जर्म झाक हैं मोज स में भीार ा अधने पाद्वापु मन्हापुर का हो रberish essी तर निसे प्टल…. मैंने फेलमे कि एह थी даль कि आफ़ ब्यूब टिभस जार्वा तर New York inbox, North Check Els Guide to Daying. ुए अवे टिवें वैयोकर लेसुन्जेवर्वाईंडरे। हुज कि आओ कम भी करहें. इन अव्यूम्य मिल dissolvedपींडेंडेंडेंडें दिभ Мих business कि अविता संगयाभ मिल संकॉड़ प्रुप म अर 이но गळिंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें क्याफेस करना तुर्ज यहाद सिल्नावार में प्रताथ चाहरा कि व्याशना का लिए सम्सफिक्टाब प्राफ ट्राफ निए टुट्वाज़ बीजु रफट व सिल्वाटिक और सफेल्ड गडित्व अवारी हैं सम्सामान का तुर्फ ऑमिश्ज व्यम्का फ्रता ही फजर पर स्क्राइम दना पर ने चीक पर ने पेर अचल में शेम्कारज बड़ा जाना जना कल्पतरु तहां तबीना ौंठी नाय नाय अमार फरमा गुरो घक यो we offer our thanks to mr. Babul Vara now we request our honourable Padadhikar Sri Juth Bhavendra Nath-Dekadep to deliver his speech Krishnam, Jaya Garohangkar Harbogunakar Zakari Nahi Keupan Tuhari Saranakur Renohatakuti Bharika Karuhu Pranam Paramhanmanyo Bharadbarhar Manuniyo Pradhan Mantri Narendra Modi ji तेखेतर लगट हतित्छ होयो हा भारत सरकर माननियो मंत्री Kharbanan Kunwal ji आरो जेतेन रप्रधान ji आमार मंसट वविस्त अननन गन्नमन विखिस्त अचिछी हकल अभ्भागता होकल गुनिगेनी हज़न होकल आरो खमावीतो खुडिवरिंदो आमी होलो लुएके Sagatahon Mahahantra Naiso अपना होकलो लुएके आमार होकलूरे जी आमी अधिरा अग्रहरे अपक्षेरे रुएईसीलू आमार होकलूरे अधरुनियो आरो हनमानियों होकलूरे अपना सर्द्भर पत्रो भरत बर्खर्प्रानमंत तन्गरिय आमार माजरूरे। है सामी ठाहन जोला हीसे अमी तेकेरों शागता हों माहाँ जनाइसू आमीटेकरों लूप्सादा अग्रष ए घ्टेंगलेंसू ऑलीको pandemia कुछ्स अआरानोंक। इसको झा सबीस हमे कि अ मेन टूर चीर कि जान्याज़ मोधिजी अविने चेविजीर के ऐज्य कुह एंथरू इसक बड कि ऑनक जरetos है. गिङितान कोईो सब्किरिज की बचक जचम कीुछ कीुछ म Panτεel 그러म कीुछ इभर कीुछ डिर्ली क्या"! 4 चींकी, उस्याम समय महीं कीुछ । । आपने प्रहें जाने डिंच आपने अन्योंस प्रत्रीज के जाओने इन आपने अड़ी दीदगा है इन अज़ परेश्ट फिलीड से एंडेर्श के इन आपने झाले लिदा आपने आपने लिए। इन जाहते के अपने मेश प्राइध यू रेटरी रेन। जआ समय on to you. So we are behind him. We do hope and trust that in his able and efficient guidance and leadership, India will march forward in the paths of progress and development in the near future. and then about our organization he has already come to know about the vastness of this unique organization Srimanta Sanghadeva Sangha which consists lots of the members of the entire Northeast area Northeast region and then there's lots of members of our organization were eagerly waiting for his arrival here and we are actually very happy that we are getting him so closely in our midst so I do welcome extend my heartiest welcome to him once again and then about Mahabharata Srimanta Sanghadeva I want to speak one or two sentences you know that Srimanta Sanghadeva the most versatile genius an uncomfortable genius in the field of religion religious resurrection and religious reformation so Mahabharata Srimanta Sanghadeva was as has been rightly described by his ardent disciple Mahabharata Srimanta Sanghadeva that means the embodiment of all the qualities of of the virtues of human being so he was a unique figure the incarnation of God we do believe that we the followers of his help help the walk you we do believe that he was God incarnate he was the incarnation of Lord Krishna so he will be one of them don't know they will get on the other one of them don't look for so Srimanta was the incarnation of that Lord Krishna who has been the embodiment of all the qualities all the virtues and he is the grace of all gods so in fact you know that the concept of monetism the concept of oneness of God supremacy of God that has been a special contribution in the spiritual history of India by our Sanghadeva the saint Sanghadeva and he was as I have already told you that he was a versatile genius he was not only the propounder he was not only the preacher of religion he was an architect architect of society he was an artist he was a lyricist he was a poet he was a literature he was a social organizer he was a dramatist he was an actor and what he was not so he was actually the embodiment of all the possible virtues and qualities attributes of the that has been bestowed on us as human beings by the supreme creator Lord God Krishna so one of the most important features of his doctrine the cult of what is this that through the propagation of the cult of in the entire northeast region he had assimilated he has brought about a unique assimilation unique integrity and unique unique unity among the people belonging to the diverse communists belong to the diverse ethnic groups belong to the diverse castes of this entire region and this age-old disease of the the Hindu dharma Hindu religion or adhyo-sanatana dharma there is casteism so that has been removed totally from here so he had drained a the oneness of the society and then he had removed the casteism he had removed the untouchability and he had brought about the unique creation and integrity and unification among the diverse people of the entire region so that was his unique contribution and moreover another important point is there he had brought about an assimilation of the religion and the life so he has brought the religion to the human life itself so this assimilation the integration between the doctrine and the real life that has been made by possible by Sriman Sankar Dev and another unique point is there in those days in the medieval age when most of the part of India also were in the in the age of darkness was prevailing where several you know new bosnavit leaders were there new bosnavit religious reformators were there gurus were there but then Sriman Sankar Dev was the only saint only one guru who could dream the oneness the indianness so he has extolled the virtues of our great beloved country india so this unique quality is there and as already also i have already told you that my time is very short so now with these few words i have highlighted our organization is based on the socio-cultural and religious ideals of Sriman Sankar Dev and we are striving we are a triangle level based to form a new society full of peace full of love full of fraternity full of unity devoid of all sorts of this violence and all that so uh we hope and trust that our honorable prime minister Mr. Norendra Modi will look into these matters and we have a few words of appeal to him and now i am uh this our appeal is this that for the sake of the speedy economic growth and development of assam we like to bring is uh certain issues to his notice and our great actually hope and trust is this that we have established uh our university beloved university that is mohaburu srimanta sankar deviswavi deloye under the private university act and we will hope and trust that we will uh get the nourishment we will get the good will and good wishes of our honorable prime minister in respect of the infrastructure development of our university and then a few issues have been raised to his honor extension of the broad goes railway line on behalf of the people of our entire region extension of the broad goes railway line to all the parts of assam and construction of double railway track throughout assam number one two two to take steps to declare birthday of our mahaburu srimanta sankar deviswavi as the moitray day moitray day moitray day moitray divorce not moitray day moitray divorce to be observed throughout india this is second and now and to take appropriate step uh to bring back the brindamodi basra prepared by srimanta sankar deviswavi way back in the 16th century from the british museum so that i think that they will take the initiative and construction of a new bridge over the brahmovitra connecting shipsegar and dhukwahana dhamadji which has been related here this has been already said and then to take appropriate step to revive the dying industries under the public sector and rejuvenate the in rejuvenate the industries established by the central government in assam for the economic development of the any uh any region and also lastly and but not least to utilize the water resources of the mighty brahmovitra and its tributaries to convert it as a boon to the people of assam with these few words i do extend my once again the heartiest welcome to your honor honorable prime minister modiji sir thank you along with our honorable prime minister mr narendra modiji we have among us shri dharmendra pradhan honorable union minister of state petroleum and natural gas we request our reception committee to to felicitate sri dharmendra pradhan kandria montree sri dharmendra pradhanak aibharthana committee phalarpara humbharthana janabalai anurut januahul town जाए गुरू हंकर आजी ए आइध्येट्टिक खनत आमार माज़तु पुष्चित ठका भर्डब्रकर मानुनियो पधानमंती सद्ध्यो नरेंदा मुदी दांगोरिया केंदियो मंती धर्मेंदा पधान दांगोरिया आरू ज्यानपित बताबिजुई सद्धार डक्तर भाल्षन नेमारे दांगोरिया अखम हैत्यो हवार प्राक्टन हवाभूती डक्तर नगेन होईक्या दांगोरिया स्मानत हंकर्ड भंगर प्राम सद्धार पदाधिकार सद्ध्य भाल्षन नाद देका दांगोरिया हदाहन हमपादक बाभूल बरादांग ओरिया, आमार जुरहात लुकाहवा हमस्ती मानुनिया हांख़त कमेख्य प्रसत्ताशा दांग ओरिया, महापुरु स्रीमन्त हंकर्डेप विश्यविद्यलेर मानुनिया उपासाज्य, दक्तर कंडबर कुमार देकाई दांग ओरिया, पंजियक सध्य राटूल संद बरा दांग ओरियार लगोते, आजे मन्सद उपुस्चित हका प्रमसधर विखिस्ट अथिती हकल और हमवेत वश अगर पुट्टीलेर की कर्मकर्टाक, आरो बुष्णपरन भक्तविंडक माए, कोटी, कोटी प्रनाम जासिशू। आजे आमी हकले हो भाइग्यवाद, गुरुजनाई अदर खरे आमी आजी प्रान पाया उठिशू। आरो हमग्र, विश्वर भुकुत गुरुजनाई अ अखमया जातिक आई धातिक ज्यानोर पुर्वर्डी से, तो तो कि हे गया कि महान गुरूर हनिद्ध पाए आजी अखमर जुबा हमास उत्फुलित होईचे, आरू हक्ति हली होईचे आई धातिक भाबे, मौई भाबू अखमया जातिक प्रतिस्था कुरिबर भाबे, अजनार कृपादिस्थी फलत, अखमया जातिये, साधिनाता जुबा आत्खोस्थी बसर भीतोर अट्टाइट कोई दांगर एती विद्धुक लाफ कोई भीले होईच्खम हलू, गेसके कार प्रकल्प लेपेट कोटात, दह हाजार कुटी तका ब्याय कोरी निम्बान कोरी एक गेसके कार प्रकल्प आजी भर्डब्रकर माननियो प्रधान मंतिर नोयन्दमुदी दांगोरियाए, रास्टर नामत उर्खलगा कोरीले, आरू, एक गेसके कार प्रकल्प हे हकल महान सोहिद और महान त्यागर भावे आमी पाबले हक्खम हलू, जी हकले सबसर्या गनो अंदुलाट प्रान बलिदान दिशिल, एक हे हकल महान सोहिद अकु माय आजी गभीर सद्धान जली ग्यापन कोरीशु, आजी माननियो प्रधान मतिर नामतिर नोयन्दमुदी दांगोरियाए, के बातल काईज होसी रंख ग्रहन कोरी, आजी वष्णप्रान, भक्तबिंद शिर सरनात, प्रणाम जनाबर भाबे यातु पस्थित होईची हि, माय हमग्ग्र अख मर गुरुझनार अनुगामि होकलर होई, माय माननियो प्रधान मतिर आगोरियाँ आन्थरी कित्टगेद आग्यापन कोरीशु, कारन तेके थे आजी गुरुझनार पर्ति प्रकल्पर काम आगन्टक दिनत आगवाए नियार भावे भारत सरकार डाइबड़ ठाकिवा अर यार भावे जीखेने जाबो तिया होजुगी तार पुरिजन आगन्टक दिनत भरत सकार तरफर प्रा निश्चीर भावे आगवर होँगो धन्या बाद जाई गुरू हंकर होजुट्क ERA्ट थाटर होजर। at Rūpuhipathar, are awaiting eagerly to listen to the valuable words of our Honorable Prime Minister Mr. Narendra Modiji. We request most humbly and respectfully Mr. Narendra Modiji to overwhelm us with his valuable speech. जय गुरु हंकार मोई नवो बाईश्नाओ धर्म स्रवर्तक महा पुरूष स्रीमर शंकर देवो लोई हद कोटी प्रणाम जोनव इशू मंच्पर विराजमान मंत्री परिशत के मेरे साथी असाम के होनहार नेता सिमान सरवानन जी मंत्री परिशत के मेरे साथी धर्मेंदर प्रदान जी सिमान संकर देवा संग के पदाधिकारी शिमान भावेंदर नाद देखा शिमान बाबुल वोरा प्रप्रसर केके देखा प्रप्रसर नागेंच साइकाई प्रप्रप्रदीब जोती महेंथ महरास्टर से विशेश रुप से पधारे हुए जिनान पीट एवोर्ड से सम्मानित डॉक्टर निमारे जी हमारे लोग प्रियस आंसत शिमान कामा के प्रशाद ताशा बाइस्री हमंता विश्वाजी मंच पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संख्या में आये हुए सभी महानुभाव मैं सबसे पहले तो आप सब को प्रडाम करता हूं इनके सब योजकों को प्रडाम करता हूं कैसे पवित्र आउसर पर मुझे आपके बीच आने का सभाग्य दिया कोई कल्पना कर सकता है कि पांच सताब्दी से भी पहले किसी व्यक्ति को जब कि उन दिनों में न कैमेरा थे ना खबार थे न टीवी था न टेलीफोन था उसके बावजुद भी पांच सताब्दीयां बीतने के बाद भी हम सब उस महापुरुष को याद करते हैं उनके बताईव रास्ते पर चलने का प्रयास करते हैं वो कैसी बिलक्षन प्रतिबा होगी जिनोंने सद्यों तक समाज पर ऐसा गहरा प्रभाव छोड़ा है ऐसे सिमस्वंकर देव गुर्जन के चरणों में मैं प्रणाम करता हूं और उनके विशेस्ता देखी यहां तो सब लोग बैटे हैं वे उनकी हर बात को जानते हैं उनकी हर बात को जीने का प्रयास करते हैं सद्यों पुराने उनकी बातों को आज भी जीवन में उतारने का प्रयास करते हैं और इसलिए मैं उनके लिए कुछ कहूं उससे ज़्यादा आप सब उनको भली भाती जानते हैं पर जब हिंदुस्तान के अन्य भागों में जब उनके विशे में लोगों को जानकारी मिलती हैं तो बड़ा ताज्यूब हो तो उन्होंने अध्यात्म को जीवन के रंग से रंग दिया था सामान्य तहा हमारी आध्यात्म की सोच ऐसी रही जो कभी कभी सहज जीवन को नकारती रही लेकिन स्रिमत संकर देव जीवन के रंगों में ही अध्यात्मिक्ता भ्रने में एक नई मारदर्षक बने रहें कोई सोच सकता है अध्यात्म और नाट्य का समग को तो सोच सकता है अध्यात्म और नाट्य को संगीत को जो समाज जीवन की सहाज वृत्ति प्रवुत्ति थी उसको ही अध्यात्वा के रंग में रंग दिया और उसके कारण सिमंत संकर देव आज भी हमारे लिए उतने ही रिलेवंट है जितने कि उनके अपने जीवित काल में दूर सुदूर आसाम में रहने वाला संथ यह अध्यात्मिक महामानव पांच शताब्दी पहले यह कहें कि हम ऐसे आथामी बने ऐसे आसामिया बने कि हम उत्तम भारतिय बने राष्ट्रबाद का संदेश उसने दूर उतनी सताब्दियों पहले कोई महपुरुष देता है वे यह भी कहते हैं कि हमें राष्ट्र निर्मान करना है लेकिन राष्ट्र निर्मान करने के लिए भी व्यक्ति निर्मान यही हमारा मार्ध होगा और इसलिए जन जन को जोड़ना समाज के ताने बाने को ऐसे जोड़ना कि समाज एक ऐसी शक्ति के रुप में उभरे यहे जो अपने बल्भुते पर विकाष भी करे अध्याद में चेत्रा भी जगाए और संकटों को भी पार कर ले यह ऐसे हैं अध्यात्म महापूरु उस्ते जो सास्त्र में भी समर्पित थे सस्त्र में भी समर्पित थे उन्होंनेC inve treble भक्तों को आततायों के खिलाब लड़ने के लिए तयार किया, बलिदान देने के लिए तयार किया, क्यों मात्र भूमी की रक्षा करनी है, अध्यात्मिक्ता की रक्षा करनी है, महान उत्तम उजवल परंपराओं की रक्षा करनी है आज भी हमारे समाज में जो बुराईयां है बले कम हुई हो लेकिन कहीं कहीं जब वो बुराईयां नजर आती है तब कितनी पीड़ा होती है हिंदु समाज ये एक विशेस्ता रही हजारों साल पुराना इस समाज है समाज समाज पर उसमें कुछ विक्रुतियां भी आई बुराईयां भी आई लेकिन इस समाज की विशेस्ता थी कि अपने मैंसे ही ऐसे महापुरुशों को उसने पैदा किया कि जो खुद ही समाज की भुराईयों के खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए मादान में आई ये छोटी बात नहीं है आज भी कहीं पर अस्पुरुश्यता के खिलाब बोलना हो छुआ छुद के खिलाब बोलना हो तो कभी कभी लोगों को लगता है कब जरुरुत क्या है स्रिमत संकर देव ने पांच स्वताब दी पहले अस्पुरुश्यता के खिलाब उंच नीच के भेज के खिलाब समाजिक एकता के लिए जहां गए वहां उन्होंने पूरे भारत का ब्रह्मन किया था उस जमाने में कितने कश्ट जेले होंगे और यह संदेश पहुचाया कि समाज में यह जो विक्रुतियां विक्रुतियां खतम होनी चाहिए समाज में जो बुराइयां है बुराइयां खतम होनी चाहिए युकों के अनुसार कभी कभी बुराइयां बदल जाती है आज के समय में स्रीमत स्वंकरदेव के रास्ते पर और इतने सबर्पित सेवकों की आप लोगों की टीम है सरकार को इतना बड़ा कारकम हो तो 50 बार सोचना पड़ता है और मैं देख रहा हूं मैं हलीकोप्पर से देख रहा हूं जहां देख रहा हूं लोगी लोग नज़रा अरहा रहे हैं यह कैसी आध्यात्मिक अध्यात्मिक ताकत है एक कैसी सात्मिक ताकत है हमारे राष्ट को आगे ले जाने के लिए हमारा सबका साथ सबका विकास का जो मंत्र है उसमें यह अध्यात्मिक चेतना अध्यात्मिक शक्ति सात्मिक शक्ति इसका बहु मुल्य है और उसकी शक्ति को जोड़ने से राष्ट तेज गतिश आगे बढ़ता है, आज भी रिसर्च के काम, साहित्य के काम, सिख्षा के काम, लोग समस्कार के काम, समाज का कल्यार करने वाले काम, आज सिमत संकर देव समस्तान के द्वारा चल गा है। लेकिन अच्छा यही है, कि सब मिलकर के काम करें, कंदे से कंधा मिला करके काम करें, तो यह ताकत और उभर करके आएगी, और समाज के एक नई शक्ति बन करके रहेगी, ऐसा मेरा भी स्वास है। यह प्रमुख लोगों ने मेरे सामने रखी है, मैं उन सारी बातों का गहराई से अध्यान करूंगा, और उस में से जो भी हो सकता है, उस करने में कभी हम पीछे नहीं रहेंगे, क्योंकि यह काम आप कर रहे हैं। अब माल लीजिए, मुझे आसाम में ही स्वच्च भारत अभियान चलाना हो। अगर आप लोग मन में ठान लें, तो सरकार की जरूत पड़ेगी क्या, आसाम कभी गंदा होगा क्या, अगर आप लोग तैय कर लें, स्विमत संकर देव के नाम से जाय गुरु शंकर बोल करके निकल दें, मैंने मानता हैं आसाम में कोई गंदकी रह सकती हैं, स्वच्च भ पोलियों का खोराक, बालक और के लिए वैक्सीन, इस सरकार का बहुत बड़ा भ्यान होता है, एक भी बालक वैक्सीन के बिना रहना जाएं, एक भी बालक पोलियों के खोराक के बिना रहना जाएं, यह ऐसा बड़ा काम है, अगर हम वारे इस संस्तान के लोग उसके साथ ल कि सरकार और समाज की शक्ति जुड़नी चाहिए कि सरकार और समाज की शक्ति मिलकर के निर्धारित लक्ष्ठी और आगे बढ़नी चाहिए तब जाकर के हम सिमत संकर्देव जिस प्रकार का भारत चाहते थे वो भारत हम बना सकते हैं संकर्देव के सपनों को हम पूरा कर सकते हैं और इस अध्यात्विक अउसर पर मैं गुर्देव को प्रणाम करता हूं फिर एक बार आप सब का भार वेक्ते करता हूं और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं आप इतने उत्तम काम कर रहे हैं इतने सात्रिक काम कर रहे हैं दिल्ली की सरकार आपके साथ खड़े रहने में कभी पीछे नहीं हटेगी यह मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जाए गुरुशंकर अगुश्वाइब प्राइम मिनिस्टर सार वी एक्स्टेंड आवर हार्ट फूल थैंक्स एन ग्रेटिटीट फॉर योर स्पीच हन्मानिय प्रधानमंत्री डांगोरियार भाहने आजी अगनन राइजर हिदयक आंडोलिट कोरिले तेखे तलोई आमार हिया भरा उलग जासीलू आरु लगते आमी तेयर प्रति प्रितविग्ग